जय भीम साथियों, आज बीएसपी सुप्रीमो मायावती के चौंसठवें जन्मदिन के उपलक्ष्य में हम आपके लिए लाए हैं ये स्पेशल वीडियो जिसमें हम उनके जीवन की उपलब्धियों पर नज़र डालेंगे। ये वीडियो हम दलित हिस्ट्री मंथ जो हर साल अप्रैल में मनाया जाता है उनके आर्टिकल्स के सौजन्य से बना रहे हैं। उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। अप्रैल 2019 के दलित हिस्ट्री मंथ में शोधकर्ता अश्विनी केपी ने बहन जी पर लिखते हुए कहा है कि बहन जी मायावती बहुत कम शक्तिशाली भारतीय राजनेताओं में से एक है जिन्होंने सामाजिक न्याय के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव डाला है। हम उनके नेतृत्व, दृढ़ संकल्प और प्रतिबद्धता को सुशोभित करते हैं, जिसने पूरे भारत में लाखों हाशिए पर जी रहे लोगों को आत्मगरिमा प्रदान की है। बहन जी का जन्म 15 जनवरी 1956 को दिल्ली में हुआ। माना जाता है कि बड़े होते हुए मायावती एक शांत घरेलू लड़की थी, लेकिन निष्ठा और ईमानदारी के लिए जानी जाती थी। उन्होंने बीए और एलएलबी की डिग्री दिल्ली विश्वविद्यालय से हासिल करी। जब वह मेरठ विश्वविद्यालय में बीएड की पढ़ाई कर रही थी, बतौर शिक्षिका काम भी कर रही थी और साथ ही साथ सिविल्स एग्जाम की तैयारी भी कर रही थी। इसी दौरान वह राजनीतिक तौर पर सक्रिय हुई। जातिवाद पर जनता पार्टी द्वारा आयोजित किए गए दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब के 1977 में एक इवेंट में उनके वक्तृत्व की वाह-वाह हुई। बात ऐसी है कि दलितों को लुभाने के लिए उस समय के स्वास्थ्य मंत्री समाजवादी राजनारायण ने अपनी स्पीच में हरिजन शब्द का प्रयोग किया। इस असंवैधानिक शब्द की आलोचना करते हुए बहन जी ने एक काउंटर स्पीच दी, जिसका प्रभाव कुछ यूं हुआ कि श्रोताओं में बैठे बामसेफ सदस्य इस स्पीच की चर्चा मान्यवर कांशीराम तक ले गए। फिर क्या था, कुछ दिन बाद मान्यवर पहुंचे बहन जी के घर और उनसे सिविल्स की तैयारी छोड़कर राजनीति में शामिल होने की बात करी। बहुत सोच विचार के बाद मायावती ने सक्रिय रूप से राजनीति में शामिल होने का फैसला कर लिया। उस पल से ही बहन जी की जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। शुरुआती वर्षों में मायावती को अक्सर पूरे उत्तर प्रदेश के गांव में साइकिल की सवारी करते देखा जा सकता था। 1980 के दशक के आखिर में और 1990 के दशक के शुरुआत में जब मंडल कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद ओबीसी आरक्षण की बात होने लगी तो पूरे देश में उथल-पुथल मच चुकी थी। एक तरफ दक्षिणपंथी अपनी रथ यात्रा निकाल रहे थे और दूसरी तरफ आरक्षण के खिलाफ सवर्ण प्रदर्शन कर रहे थे।
दंगे भी हुए देश में। गौरतलब है कि कांशीराम और मायावती ने लगातार मंडल कमीशन के लागू होने का समर्थन किया और अभियान भी चलाए। बहुजन एकता के सपने के साथ मान्यवर ने Bahujan Samaj Party की नींव 14 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को रखी। मान्यवर ने मायावती को बीएसपी टीम के प्रमुख सदस्य के रूप में शामिल किया। ये बहन जी के जीवन का एक और मुख्य पड़ाव बना। हालांकि पहले तीन चुनाव में बहन जी को हार का सामना करना पड़ा, पर उन्नीस सौ नवासी में बिजनौर से उनकी पहली जीत हुई और केवल अगले छः साल में उन्नीस सौ पिचानवे में वह उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी। देश में सबसे बड़ा, सबसे अधिक आबादी वाला, सबसे अधिक शक्तिशाली राज्य, एक दलित महिला मुख्यमंत्री ऐसे उत्तर प्रदेश की जहां सबसे ज़्यादा जातिगत हिंसा होती है, जो सबसे अधिक पितृसत्तात्मक क्षेत्रों में से एक है, ब्राह्मण सवर्णों का दबदबा सबसे ज़्यादा है, जहां सवर्ण विशेषज्ञ जिस उत्तर प्रदेश को दिल्ली की चाबी मानते हैं। अगर हम गहरी सांस ले एक बार सोचे तो भारत के इतिहास की, खासकर आधुनिक इतिहास की यह सबसे बड़ी उपलब्धियों में से ज़रूर एक ज़रूर एक जीत ज़रूर मानी जा सकती है। अब तक वो चार बार मुख्यमंत्री बन चुकी हैं, उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे में, दो हज़ार दो में और दो हज़ार सात में। दो हज़ार बारह में जब उनका कार्यकाल ख़त्म हुआ तो वो पाँच साल पूरा ख़त्म करने वाली उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री बनी भारत के सत्तर साल के इतिहास में, इंडिपेंडेंट इंडिया के सत्तर साल के इतिहास में। उनके मुख्यमंत्री शासनकाल में सामाजिक न्याय को पहली बार उत्तर प्रदेश की राजनीतिक नीतियों में, उत्तर प्रदेश राज्य की नीतियों में देखा गया। उनके नेतृत्व में बहुजनों के लिए भूमि, शिक्षा, रोजगार से संबंधित विभिन्न प्रगतिशील विधानों को प्रभावी ढंग से लागू किया गया। दलितों के खिलाफ अत्याचार की संख्या में भारी गिरावट हुई। भीमराव अंबेडकर ग्रामीण एकीकृत विकास कार्यक्रम की शुरुआत गांव में सड़क, बिजली और पानी जैसी बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए हुई। वाल्मीकि समुदाय के बच्चों के लिए शैक्षिक अनुदान दिया गया और एक पुनर्वास कार्यक्रम की घोषणा भी हुई ताकि युवा पीढ़ी को नौकरियों के लिए प्रशिक्षित किया जा सके, जो उन्हें अपने जाति आधारित व्यवसाय से निकलने का मौका दे।
उन्होंने दूसरे यूपी पिछड़े वर्ग आयोग की सिफारिशों को भी लागू किया, जिसने उन्नीस सौ चौरानवे की अपनी रिपोर्ट में सुझाव दिया था कि पासमानदा मुसलमानों को राज्य प्रशासन के पदों में आरक्षण दिया जाए। कानून व्यवस्था को कभी बिगड़ने नहीं दिया उन्होंने, दंगे नहीं होने दिए, विश्व हिंदू परिषद जैसे हिंदुत्व संगठनों को दबाव में रखा। उन्होंने मथुरा में अयोध्या जैसे षड्यंत्र नहीं रचने दिए। बहन जी ने भूमिहीनों को भूमि के पुनर्वितरण के लिए भी कई प्रयास किए। इन नीतियों के प्रमुख लाभार्थी राज्य में हाशिए के समुदाय थे। पहले ये सुनिश्चित किया गया कि पिछले प्रशासन द्वारा दलित दावेदारों को जानबूझकर जो पट्टे आवंटित नहीं किए गए उन्हें आवंटित किया जाए। एक सौ अट्ठावन हजार परिवारों को एक सौ बीस हजार एकड़ ज़मीन दी गई। कुल मिलाकर करीब तिरपन हजार एकड़ ज़मीन के लिए इक्यावन हजार पाँच सौ परिवारों को वितरित करने के लिए पट्टे भी दिए गए। उन्होंने तहसील दिवस प्रणाली को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए उसकी आवश्यकता पर बात करी ताकि आम लोगों को जिला अधिकारियों के समक्ष अपनी समस्याओं को लाने का उचित अवसर मिल सके। इसके अलावा कई विकास परियोजनाएं जैसे कि थर्मल पावर प्रोजेक्ट, एक्सप्रेसवे और सस्ते मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल भी बनाए गए। आप नोएडा का शहर ही देख लीजिए कितना विकास हुआ बहन जी के समय में। वहाँ फार्मूला वन कार रेसिंग का ट्रैक बना, बुद्ध इंटरने बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट बुद्धा के नाम पे। दुनिया का एक बेहद लोकप्रिय खेल पहली बार भारत में हुआ। पूरी दुनिया को विश्वास नहीं था कि भारत ऐसा कर पाएगा, पर बहन जी के नेतृत्व में ये हो पाया। बाबा साहेब अंबेडकर, ज्योतिबा फूले, कांशीराम जैसे नेताओं की विरासत और उनके योगदान को याद करने के लिए राष्ट्रीय दलित प्रेरणा मंच, मान्यवर Shri Kanshiram ji green eco garden और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सामाजिक परिवर्तन प्रतीक स्थल जैसे कई स्मारक भी बनाए। आगरा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय कर दिया गया। कानपुर विश्वविद्यालय छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय बन गया। कई जिलों को पुनर्गठित किया गया और अंबेडकर शाहू जी महाराज महामाया के नाम पर रखा गया, जो बुद्ध की माता का नाम था। हर जाति के समुदायों को लामबंद करने के अपने प्रयास में उन्होंने बौद्ध नारा सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय भी जारी किया।
पर फिर भी इन सब कारणों के बावजूद भी, ऐसे काम करने के बावजूद भी दिल्ली की सवर्ण टीवी मीडिया ने केवल बहुजन नेताओं के स्मारक ही दिखाए और उन्हें व्यर्थ का खर्चा बताया। आज से आठ दस साल पहले की बात है ये, इतनी कुंठा थी उस समय भी, भी ब्राह्मणवादी मीडिया में, जो आज गोदी मीडिया कहलाया जाता है। तो एक महिला के रूप में, एक दलित महिला के रूप में, एक राजनीतिज्ञ, कार्यकर्ता, लेखक और विचारक के रूप में उन्होंने भारतीय राजनीति के इतिहास में एक उल्लेखनीय छाप छोड़ी है। सामाजिक न्याय को भारतीय राजनीति का केंद्र बिंदु बनाना एक क्रांतिकारी काम है खुद में। बहन जी की लड़ाई, साहस और दृढ़ता हम सब के लिए प्रेरणा का स्रोत है। हम अंत में एक बार फिर से दलित हिस्ट्री मंथ को धन्यवाद देना चाहेंगे, क्योंकि हमारे शोध में हमें पता चला, एक लौता आर्टिकल ऐसा मिला हमें जो दलित हिस्ट्री मंथ में बहन जी की ज़िंदगी के बारे में था। तो आप इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर इस बारे में बात नहीं होती, इस टॉपिक पे चर्चा नहीं होती उनकी ज़िंदगी पे, उनकी उपलब्धियों के बारे में। तो इसको जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा शेयर कीजिए और ऐसी ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए। हम फेसबुक और ट्विटर पर भी एक्टिव रहते हैं, आप चाहे तो The Shudra Media को वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। जय भीम साथियों।